हेलो किड्स, हम लोग कक्षा ग्यारहवीं NCERT रसायन विज्ञान का नौवां चैप्टर पढ़ रहे हैं, हाइड्रोजन, जिसके पिछले चौथे वीडियो में मैंने आपको हाइड्रोजन पेरोक्साइड पूरा पढ़ा दिया है। अब ये आखिरी टॉपिक है आ, भारी जल डी टू ओ। देखिए, आपने हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक पढ़े हैं, हाइड्रोजन, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम। तो जो हाइड्रोजन है वो एच टू ओ बनाता है, उसी तरह से ड्यूटेरियम जो है डी टू ओ बनाता है, और ट्रिटियम जो है टी टू ओ बनाते हुए अभी तक नहीं पाया गया है, क्योंकि वो रेडियो एक्टिव है तो उसकी जो आयु काल है, अर्धायु काल है, वो बहुत कम है, इसलिए उसका कोई स्थायी यौगिक हमको नहीं मिलता है। तो जो डी टू ओ है इसका मुख्य प्रयोग जो होता है नाभिकीय रिएक्टर्स में होता है। नाभिकीय रिएक्टर में हम क्या करते हैं, जब परमाणु विस्फोट कराया जाता है, परमाणु का जब विखंडन कराया जाता है, उस समय न्यूट्रॉन्स निकलते हैं। तो न्यूट्रॉन की जो स्पीड है वो बहुत ज़्यादा रहती है, उससे हम जब किसी दूसरे परमाणु को टक्कर मारते हैं तो वो उससे सीधा निकल जाता है। तो हम क्या करते हैं, न्यूट्रॉन के स्पीड को धीमा करने के लिए संदमक के रूप, मंदक के रूप में हम इसका प्रयोग करते हैं भारी जल का, ठीक है। और दूसरा ये है कि भारी जल में ऊष्मा अवशोषित करने की थोड़ी ज़्यादा क्षमता होती है, तो ऊष्मा अवशोषक के रूप में कहीं पर भी गर्मी देने के लिए, गर्म करने के लिए जैसे पानी का हम प्रयोग करते हैं, वैसे ही हम डी टू ओ का भी प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। भारी जल विस्तृत रूप से नाभिकीय रिएक्टर्स में न्यूट्रॉनों के मंदक के रूप में तथा विनिमय अभिक्रियाओं की क्रियाविधियों के अध्ययन में काम आता है। तो पहला तो मैंने आपको बताया कि नाभिकीय रिएक्टर में न्यूट्रॉन को धीमा करने के लिए प्रयोग करते हैं, और दूसरा है विनिमय अभिक्रियाओं की क्रियाशीलता, क्रियाविधि। विनिमय अभिक्रियाएं क्या होती हैं? वे अभिक्रियाएं जिसमें किसी एक परमाणु को हटा के उसके जगह दूसरे परमाणु को जोड़ा जाता है, तो उसके लिए डी टू ओ का प्रयोग करते हैं या भारी जल का प्रयोग करते हैं, क्योंकि जो ड्यूटेरियम है वो कहीं पर जुड़ता है या कहीं पर निकलता है तो उसको आइडेंटिफाई करना थोड़ा आसान होता है, इसलिए हम इसको विनिमय अभिक्रियाओं की क्रियाविधि के अध्ययन के लिए काम में लेते हैं। इसका उत्पादन जल के वैद्युत अपघटन द्वारा तथा उर्वरक उद्योगों में बाई प्रोडक्ट उप उत्पाद के रूप में होता है। देखिए, जब जल अपघटन हम करते हैं तो जल अपघटन में हम जल में थोड़ा सा एसिड या बेस डाल करके या साल्ट डाल करके हम जल अपघटन कर सकते हैं। तो उसमें जो साधारण जल है एच टू ओ, वो जल्दी जल्दी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में टूट के निकल जाता है, क्योंकि आपको पता है कि जो साधारण जल होता है ना, जो हम ये नदी, तालाब, कुएं वगैरह का प्रयोग करते हैं, इसमें भी डी टू ओ की थोड़ी बहुत मात्रा पाई जाती है प्राकृतिक रूप से।
तो जब हम जल का अपघटन करते हैं ना, विद्युत अपघटन करते हैं, उस समय जो साधारण जल है एच टू ओ, वो जल्दी निकल जाता है एच टू और ओ टू में बदल करके, टूट करके, और जो भारी जल है डी टू ओ वो वहाँ पर रह रहता है, टिका रहता है। तो जल इस तरह से भाप बन के उड़ते जाता है और डी टू वहाँ पर रह जाता है। तो बाई एक तो ये आपका मतलब विद्युत अपघटन के द्वारा, और दूसरा कि जब हम उर्वरक बनाते हैं, जैसे कि आपका यूरिया है, सुपर फॉस्फेट है, डीएपी है, ये उर्वरक जब हम बनाते हैं तो उसमें वो बाई प्रोडक्ट के रूप में, मतलब उर्वरक के साथ ही बनता है, क्योंकि वहाँ पर भी उर्वरक बनते समय वो साधारण एच टू ओ का प्रयोग कर लेता है और डी टू ओ वहाँ पर बच जाता है, इसलिए वहाँ पर भी ये हमको मिल जाता है। भारी जल के भौतिक गुण सारणी में दिए गए हैं, आगे हम सारणी पढ़ेंगे, है ना। तो ये तो नौ दशमलव पाँच हो गया, पिछले, पिछले सारणी में है, वहाँ पर दिए गए हैं भारी जल का जो गुण है, जिसको हम पहले पढ़ चुके हैं इस सारणी को, ठीक है। अब देखिए, भारी जल का उपयोग ड्यूटेरियम के यौगिक बनाने के लिए किया जाता है। देखिए, जैसे आप कैल्शियम कार्बाइड, एस ओ थ्री या एल्यूमिनियम कार्बाइड, इनका आप रिएक्शन डी टू ओ के साथ कराते हो, भारी जल के साथ कराते हो, तो आपको जिस तरह से जल के साथ रिएक्शन कराने पर जो प्रोडक्ट मिलते हैं वही प्रोडक्ट यहाँ पर मिलेंगे, लेकिन वहाँ पर एच टू के या एच के जगह में डी रहता है। जैसे यहाँ पर देखिए कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है ना, तो H के जगह D है, यहाँ पर देख सकते हैं, तो ड्यूटेरोक्साइड कह सकते हैं, कैल्शियम ड्यूटेरोक्साइड कह सकते हैं। वैसे ही जैसे H two S O four बनता है तो यहाँ पर D two S O four बन रहा है। जैसे वहाँ पर एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड बनता है तो यहाँ पर H के जगह में D है, तो एल्यूमिनियम ड्यूटेरोक्साइड कह सकते हैं इसको भी। और साथ में ये कार्बन के जो प्रोडक्ट हैं ये भी यहाँ पर आपको मिल रहे हैं, जो हाइड्रोजन के साथ जुड़े हुए हैं, कार्बन के हाइड्राइड यहाँ पर मिल रहे हैं, ठीक है। डाई हाइड्रोजन ईंधन के रूप में देखिए, हाइड्रोजन एक बहुत अच्छा ईंधन साबित हो सकता है, बशर्ते हम इसका विशफुल यूज करें, बुद्धिमानी के साथ उपयोग करें। हाइड्रोजन एक तो बहुत ज़्यादा विस्फोटक है, अगर इसको ज़्यादा ऑक्सीजन मिल जाता है ना तो नॉर्मल टेम्परेचर में विस्फोट कर सकता है, इसलिए इसका बुद्धिमानी के साथ उपयोग करना बहुत ज़रूरी है। दूसरा ये है कि अगर हम हाइड्रोजन का उपयोग ईंधन के रूप में करें तो इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि इससे जो उत्पाद बनता है वो कोई पॉल्यूटेंट नहीं होता है। जब हम हाइड्रोजन का ऑक्सीजन के साथ क्रिया कराते हैं तो इससे जो प्रोडक्ट बनता है वो एच टू ओ ही बनता है, ठीक है। तो भाप बनेगा या पानी बनेगा, ये हाइड्रोजन के जलने से बनने वाला उत्पाद है जो कि बिल्कुल पॉल्यूटेंट नहीं है। आप इसको इकट्ठा करके फिर से उपयोग कर सकते हो।
और दूसरा चीज़ ये है कि हाइड्रोजन के दहन से, मतलब वजन नाप करके अगर आप दहन कराएं तो बाकी किसी जो ईंधन है जैसे कि एलपीजी है, पेट्रोल है, डीजल है, इनकी तुलना में ये ज़्यादा ऊर्जा उत्पादन कर सकता है। लेकिन इसको ईंधन के रूप में उपयोग करने में कुछ परेशानियां हैं, जैसे कि हम इसको अगर सिलेंडर में भरते हैं तो हमको बड़े सिलेंडर की आवश्यकता पड़ेगी और ज़्यादा वजन, मतलब ज़्यादा मजबूत सिलेंडर की आवश्यकता पड़ेगी, जिससे उसका वजन बढ़ जाता है। दूसरा ये है कि इसको ना बहुत हाई टेम्परेचर वाले जगह पे रखना खतरनाक होता है, इसके विस्फोट करने का खतरा होता है इसके सिलेंडर का, क्योंकि हम उसमें बहुत ज़्यादा प्रेशर में अगर ऑक्सी हाइड्रोजन भरते हैं तो विस्फोट कर सकता है थोड़ा से भी ज़्यादा टेम्परेचर होने पर। तीसरा ये है कि हाइड्रोजन को बनाने की जो प्रक्रिया है आज भी हमारे पास कोई सरल और सस्ती प्रक्रिया नहीं है। ज़्यादातर जो हाइड्रोजन बनाते हैं अपन वो विद्युत अपघटन के द्वारा ही बनाते हैं। तो एक तरफ आप विद्युत खर्च करके उसका अपघटन करके हाइड्रोजन ऑक्सीजन बना रहे हो, फिर उसको मिला करके आप ऊर्जा उत्पन्न कर रहे हो, तो ये कोई बुद्धिमानी वाली बात नहीं हुई। एक तरफ आप इलेक्ट्रिक खर्च करके उसका उत्पादन कर रहे हो। तो अगर हमारे पास हाइड्रोजन उत्पन्न करने के लिए कोई बहुत सस्ता, सस्ती कोई प्रक्रिया हमको मिल जाए, तो हम जैसे मान लो कोई केमिकल ऐसा मिल जाए कि पानी में डाल दें और पानी को हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में तोड़ दे, उसको हम सिलेंडर में भर के फिर उपयोग कर सकें, तो फिर ये बहुत सस्ती और बहुत उपयोगी ईंधन साबित हो सकती है। इसको भविष्य का ईंधन बोलते हैं, क्योंकि अभी जो वैज्ञानिक हैं इसको ईंधन के रूप में प्रयोग करने के लिए बहुत सारे प्रयोग कर रहे हैं, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। और जिस दिन ये सक्सेस हो जाएगा, चाहे आज हो, पाँच साल, दस साल, बीस साल, तीस साल बाद, जब भी सक्सेस होगा, हमारी जो वातावरण है वो लगभग पूरी तरह से प्रदूषण मुक्त हो जाएगी। क्योंकि हम गाड़ियों में भी, घरों में भी हम जो उपयोग करेंगे वो हाइड्रोजन का ही उपयोग करेंगे। सिलेंडर्स में हम हाइड्रोजन ऑक्सीजन भर के चलेंगे और उससे जो बाई प्रोडक्ट बनेगा वो वाटर रहेगा। ये अलग बात है कि हाइड्रोजन के गैस में अगर नाइट्रोजन गैस थोड़ी बहुत मिक्स की हुई है तो वो जलते समय नाइट्रोजन के ऑक्साइड के रूप में कुछ प्रदूषण उत्पन्न कर सकते हैं। लेकिन अगर हम उसमें थोड़ा सा वेपर डाल दें, पानी का वेपर डाल दें, तो फिर वो ऑक्सीजन के साथ क्रिया नहीं कर पाती है नाइट्रोजन। तो हर एक चीज़ का हमारे पास है, उसका उपाय है, लेकिन सिर्फ एक उपाय हमको नहीं मिल पा रहा है कि हम हाइड्रोजन सस्ते दर पे हम कैसे उत्पन्न कर सकें हाइड्रोजन। ये हमारे पास अभी उपलब्ध नहीं है। नहीं तो हमारे पास पानी के इतने बड़े बड़े सोर्स हैं, नदियां हैं, तालाब हैं, कुएं हैं और फिर समुद्र है, तो उसमें से हमारे हमको हाइड्रोजन बनाने में कोई ज़्यादा खर्च नहीं आएगा। ठीक है, ये प्रक्रियाएं जो हैं ये प्लांट पादप करते हैं। पादप पादप क्या करते हैं, सनलाइट की ऊर्जा का प्रयोग करके एच टू ओ को ब्रेक करके हाइड्रोजन और ऑक्सीजन बनाते हैं। वही ऑक्सीजन छोड़ देते हैं जिसको आप सांस में ले रहे हो, और हाइड्रोजन का प्रयोग ये लोग कार्बोहाइड्रेट बनाने के लिए कर लेते हैं जो आप खाते हो।
तो उनके पास जो चीज़ है ना वो है क्लोरोफिल, वो क्लोरोफिल के माध्यम से काम करते हैं। तो हम भी अगर कोई ऐसा केमिकल बना लें क्लोरोफिल जैसा जो हमारे लिए इस तरह का काम करके दे कि हम ड्रम में दो बूंद क्लोरोफिल डाल दें पानी में और हम धूप में रख दें तो बस हाइड्रोजन और ऑक्सीजन बनाने लग जाए। इतनी सस्ती प्रक्रिया अगर हमारे पास उपलब्ध हो जाए ना तो सारी दुनिया की जो ऊर्जा की समस्या है वो हल हो जाएगी। दहन में डाईहाइड्रोजन अधिक मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न करती है। मैंने पहले ही बताया है, ईंधन जैसे डाईहाइड्रोजन, मीथेन, एलपीजी आदि की समान आणविक मात्रा, द्रव्यमान तथा आयतन के दहन से मुक्त ऊर्जा के आंकड़े सारणी में दर्शाए गए हैं। देखिए इस सारणी में आप देखिए, ये हाइड्रोजन है गैस अवस्था में और द्रव अवस्था में। ये एलपीजी है जो आप घरों में यूज करते हो, मीथेन गैस, ये बायोगैस प्लांट में है, और ऑक्टेन, ऑक्टेन भी इस तरह से सिलेंडर्स में भर के आते हैं जिसको अपन वेल्डिंग के रूप में भी उपयोग करते हैं। तो अगर एक मोल की बात करेंगे तो हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान तो एक ही है, तो इसके एक मोल में एक ही ग्राम आएगा। तो एक मोल सिर्फ दो सौ छियासी या पचासी किलो कैलोरी किलो जूल ऊर्जा मुक्त कर रही है अगर एक मोल की बात करें। लेकिन एलपीजी जो है देखिए 2220, क्योंकि एलपीजी जो होता है मुख्यतः प्रोपेन और ब्यूटेन होता है, ठीक है। तो प्रोपेन होता है सी थ्री एच सिक्स और ब्यूटेन होता है सी फोर एच एट। अब इसका आणविक द्रव्यमान निकालो और हाइड्रोजन का आणविक द्रव्यमान निकालो। हाइड्रोजन का एक ग्राम है और इसका बारह चौक अड़तालीस और आठ छप्पन। तो सोचिए छप्पन है, पचास है, इतने ग्राम को हम उपयोग कर रहे हैं तब बाईस सौ बीस हो रहा है। आप ग्राम में देखिए ना भाई, प्रति ग्राम में अगर आप कहेंगे तो हाइड्रोजन जो है एक सौ तिरालीस बयालीस के आसपास ऊर्जा मुक्त कर रहा है और ये सिर्फ पचास, तो उससे आप तुलना करिए। मीथेन गैस भी देखिए इसकी तुलना में काफ़ी कम है, लेकिन ग्राम अगर आप मोल में कहेंगे तो ज़्यादा है, और ऑक्टेन की तो बहुत ज़्यादा है। और ये भी देखिए, लेकिन एक ग्राम की तुलना में कितना हो रहा है, बहुत कम है। तो ऑक्टेन तो और ज़्यादा हो गया ना, तो सी एट हो गया, सी एट, ठीक है, एच सिक्सटीन। तो ये ग्राम की मात्रा अगर आप देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा उत्पन्न कर रही है ये, ये हाइड्रोजन। लेकिन लीटर में आप देखेंगे साधारण वायुमंडलीय दाब पे तो फिर ये बहुत कम है, चूंकि ये गैसीय प्रवस्था में है, लेकिन द्रव प्रवस्था में इसकी बहुत ज़्यादा मात्रा इकट्ठी हो जाती है, तो करीब करीब दस हज़ार। लेकिन इसका देखिए कि साढ़े पच्चीस हज़ार से भी ज़्यादा और ये चौंतीस हज़ार से भी ज़्यादा, चूँकि ये द्रव प्रवस्था में बहुत ज़्यादा मात्रा में हो जाते हैं। द्रव मतलब संपीड़ित हो गया ना बहुत ज़्यादा, तो मात्रा बहुत ज़्यादा हो गई उनकी। आप इनका साधारण तुलना आप प्रति ग्राम में करिए, एक ग्राम से देख सकते हैं सभी से लगभग तीन गुना ज़्यादा ऊर्जा उत्पन्न कर रही है बाकी तीनों से, देख लीजिए। तो हाइड्रोजन जो है ऊर्जा मुक्त करने में बहुत अधिक सक्षम है।
इस सारणी से स्पष्ट है कि डाई हाइड्रोजन पेट्रोल, क्योंकि जो ऑक्टेन है ना वो पेट्रोल में रहता है, समान द्रव्यमान की तुलना में तीन गुना अधिक ऊर्जा मुक्त कर सकती है। देखिए पेट्रोल की तुलना में प्रति ग्राम, मतलब जैसे आप पेट्रोल मान लो अपने मोटरसाइकिल में पाँच दस लीटर और कार में आप बीस तीस लीटर चालीस लीटर आप भरवाते हो, उतना किलो हो गया वो लगभग लगभग, मतलब एक लीटर के बराबर एक किलो मान के चलो, सात आठ सौ नौ सौ ग्राम जो भी नौ सौ ग्राम आठ सौ ग्राम के आसपास, साढ़े आठ सौ ग्राम के आसपास। तो आप पाँच लीटर पेट्रोल भरवाए हो तो उससे आपको जो ऊर्जा मुक्त होगी, और पाँच किलो अगर आपने हाइड्रोजन रख लिया अब गाड़ी में तो उससे तीन गुना ज़्यादा ऊर्जा। वजन के हिसाब से आप देखें ना कितना वजन आपको ढोना पड़ रहा है। हालाँकि डाई हाइड्रोजन के दहन में प्रदूषक पेट्रोल से कम होते हैं, क्योंकि इसमें ना अगर शुद्ध हाइड्रोजन और ऑक्सीजन उपयोग करोगे ना तो सिर्फ पानी बनेगा। केवल उसके साथ अगर डाई नाइट्रोजन, मैंने कहा ना कि हाइड्रोजन के साथ अगर नाइट्रोजन गैस मिला हुआ है N two, di nitrogen मतलब एन टू नाइट्रोजन गैस, तो नाइट्रोजन गैस अगर हाइड्रोजन गैस के साथ मिला हुआ है ना तो वही कुछ अलग से प्रदूषण नाइट्रोजन ऑक्साइड के पैदा कर सकता है। तो नाइट्रोजन के ऑक्साइड ही प्रदूषक के रूप में निकल सकते हैं। डाई हाइड्रोजन के साथ डाई नाइट्रोजन की अशुद्धि के रूप में उपस्थिति के कारण हो सकता है ये। गैस सिलेंडर में थोड़ी मात्रा में जल अंतःक्षिप्त इंजेक्ट करने पर डाई नाइट्रोजन तथा डाई ऑक्सीजन की अभिक्रिया नहीं हो पाती है। मैंने आपको शुरू से बताया कि थोड़ा सा अगर भाप डाल दें उसके अंदर, आ, पानी की वेपर या पानी ही डाल दें तो फिर डाई नाइट्रोजन जो है ऑक्सीजन के साथ क्रिया नहीं करेगी और उससे ऑक्साइड नहीं बनेगी। हालाँकि पात्र जिसमें डाई हाइड्रोजन रखी जाती है के द्रव्यमान का भी ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि उससे वजन बढ़ेगा, पानी डालोगे तो और वजन बढ़ेगा उसका। संपीड़ित डाई हाइड्रोजन के एक सिलेंडर का भार समान ऊर्जा वाले पेट्रोल टैंक से लगभग 30 गुना अधिक हो जाएगा। ठीक है, अगर आप भार के हिसाब से करोगे तो 30 गुना बड़ा टैंक लेना पड़ेगा आपको हाइड्रोजन के लिए। बात मैंने शुरू में बताया आपको। हालाँकि डाई हाइड्रोजन को 20 केल्विन पर ठंडा कर द्रवित भी किया जा सकता है। 20 केल्विन का मतलब समझते हो कितना हुआ? 273 केल्विन का मतलब 0 डिग्री सेल्सियस हुआ। तो माइनस कितना हो गया ये? माइनस दो सौ तिरपन डिग्री सेल्सियस। इतना ठंडा करोगे तो हाइड्रोजन द्रव बनेगी और फिर उसको छोटे पात्र में रख पाओगे आप। इतना ठंडा करना पॉसिबल है क्या बताइए? अभी तक इतना ठंडा हम शायद कर भी नहीं पाए हैं, इतनी, इतने लोअर टेम्परेचर हमको मिला भी नहीं है अभी तक लैब में। इसके लिए महँगे रोधी टैंकों की आवश्यकता पड़ती है। अगर उतना ठंडा कर भी लेते हैं अपन तो जो टैंक रहेगा उसकी दीवार बहुत ज़्यादा रोधी रखना पड़ेगा आपको, ताकि वो गर्म ना हो सके। अब कैसे उतना रोधी बनाओगे आप, कितना खर्च करोगे आप उसमें। भिन्न भिन्न धातुओं, जैसे देखिए सोडियम निकिल का जो कॉम्बिनेशन है, है ना, थैलियम हाइड्रोजन का कॉम्बिनेशन है, मैग्नीशियम हाइड्रोजन का कॉम्बिनेशन है। ये जो मतलब ये जो धातु हैं जो हाइड्रोजन के साथ या निकिल के साथ क्रिया करके बनवाए जाते हैं, इन टैंकों का प्रयोग डाई हाइड्रोजन की कम मात्रा का भंडारण करने हेतु किया जाता है। जैसे एलपीजी सिलेंडर होता है वैसे इनका सिलेंडर होता है बना हुआ। इन सीमाओं ने शोधकर्ताओं को डाई हाइड्रोजन के सफल प्रयोग की वैकल्पिक तकनीकों की खोज करने के लिए प्रोत्साहित किया है। तो अभी तो बहुत सारी समस्याएँ हैं हाइड्रोजन का उपयोग करने में। सबसे बड़ी समस्या तो हाइड्रोजन को उत्पन्न करने की ही है। भंडारण भंडारण तो चलो थोड़ा कम मात्रा में आप ले जाओगे, छोटे सिलेंडर में ले जाओगे, बार बार भरवा लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाइड्रोजन पैदा करना ही सबसे बड़ी मुश्किल काम है। इस संदर्भ में भावी विकल्प हाइड्रोजन अर्थव्यवस्था है। मैंने बताया आपको कि ये फ्यूचर का ईंधन है, भविष्य का ईंधन है और इसी से सारा अर्थव्यवस्था चलने वाला है हमारा। हाइड्रोजन अर्थव्यवस्था का मूल सिद्धांत ऊर्जा का द्रव हाइड्रोजन अथवा गैसीय हाइड्रोजन के रूप में अभिगमन तथा भंडारण है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो लाना ले जाना है हाइड्रोजन को। मान लो आप पेट्रोल पंप जैसे हाइड्रोजन पंप स्थापित करते हो तो वहाँ तक हाइड्रोजन पहुँचाना दिक्कत है। जैसे अभी आप शहरों में देखते हो सीएनजी, सीएनजी जो है <clears throat> पेट्रोल डीजल की तुलना में जैसे एक रुपये की जगह वो पचहत्तर पैसे के आसपास खर्च आता है। जैसे पेट्रोल में एक रुपये खर्च करते हो, सीएनजी में सत्तर पचहत्तर पैसे के आसपास खर्च आता है। लेकिन हर शहर में सीएनजी नहीं है, आप देखे होंगे हमारे छत्तीसगढ़ में तो एक भी नहीं है, बिलासपुर रायपुर तक में नहीं है। कारण उसका ये है कि सीएनजी को पेट्रोल पंप जैसे सीएनजी जो पंप होते हैं जहाँ से गाड़ियों में भरा जाता है वहाँ तक पहुँचाना दिक्कत होता है। उसके लिए पाइपलाइन बिछा के लाना पड़ता है, ऐसे टैंकर्स में भर भर के लाना मुश्किल है उसको। तो कहीं दूर दूसरे दूसरे जगह जहाँ पर सीएनजी का बड़ा स्टेशन है वहाँ से पाइपलाइन लाना पड़ेगा। इसलिए वो छोटे शहरों में या स्टार्टिंग उसको करना बहुत डिफिकल्ट होता है सीएनजी को लाना। वैसे ही हाइड्रोजन के लिए है। हाइड्रोजन अर्थव्यवस्था का मुख्य ध्येय तथा लाभ ऊर्जा का संचरण विद्युत ऊर्जा के रूप में न होकर हाइड्रोजन के रूप में होना है। तो हम विद्युत का जो जहाँ जहाँ प्रयोग करते हैं वहाँ वहाँ पर हम हाइड्रोजन का प्रयोग करेंगे, क्योंकि विद्युत के उत्पादन के लिए हमको कोयला जलाना पड़ता है विशेषकर, लेकिन हाइड्रोजन के उत्पादन के लिए हमको कोयला नहीं जलाना पड़ेगा। और हाइड्रोजन के उत्पादन के द्वारा हाइड्रोजन का प्रयोग करके भी आप विद्युत उत्पादन कर सकते हो। जैसे आपके घर में जो इलेक्ट्रिसिटी जल रहा है तो एक छोटा सा जनरेटर लग जाएगा, उसमें हाइड्रोजन के सिलेंडर लग जाएंगे और आप उसी को चला करके घर में बिजली चलाएंगे या फैक्ट्री में बिजली चलाएंगे। तो वो हाइड्रोजन ही विकल्प हो जाएगा सब चीज़ का।
हमारे देश में पहली बार अक्टूबर 2005 में आरंभ परियोजना में डाई हाइड्रोजन स्वचालित वाहनों के ईंधन के रूप में प्रयुक्त किया गया। तो 2005 में पहली बार किसी गाड़ी में डाई हाइड्रोजन का प्रयोग किया गया। प्रारंभ में चौपहिया वाहन के लिए पाँच प्रतिशत डाई हाइड्रोजन मिश्रित सीएनजी को प्रयोग किया गया। तो देखिए सीएनजी में हाइड्रोजन का उपयोग किया गया मिला करके। बाद में डाई हाइड्रोजन की प्रतिशतता धीरे धीरे अनुकूलतम स्तर तक बढ़ाई जाएगी। हालांकि इस पर अब ज़्यादा काम नहीं हो पाया, अभी इस काम को पंद्रह सोलह साल हो गया 2005 से। लेकिन चूंकि हाइड्रोजन बनाना अभी भी महंगा है सीएनजी की तुलना में, तो ये प्रोजेक्ट बहुत आगे नहीं बढ़ पाया। अभी अब मेरे को लगता नहीं कि हाइड्रोजन मिलाते भी होंगे। आजकल डाई हाइड्रोजन का उपयोग ईंधन सेलों में विद्युत उत्पादन के लिए किया जाता है। ईंधन सेल आप जानते होंगे, ईंधन सेल में जल ही भरा रहता है, एक तरफ से हाइड्रोजन एक तरफ से ऑक्सीजन भेज के उनको अंदर रिएक्ट किया जाता है, उससे इलेक्ट्रिक पैदा होती है और इसकी एफिशिएंसी बहुत ज़्यादा होती है। मतलब ईंधन सेल, फ्यूल सेल इसको बोलते हैं, हाइड्रोजन बैटरी बोलते हैं इसको, उससे काफ़ी ऊर्जा निकलती, काफ़ी विद्युत बनती है और बाई प्रोडक्ट में सिर्फ पानी बनता है। तो वो काफ़ी अच्छा एफिशिएंट सेल होता है ईंधन सेल, ठीक है। ऐसी आशा की जाती है कि आर्थिक रूप से व्यवहार्य तथा डाई हाइड्रोजन के सुरक्षित स्रोत का पता आने वाले वर्षों में लग सकेगा तथा उसका उपयोग ऊर्जा के रूप में हो सकेगा। तो और भी हम इसके स्रोत हम ढूंढ रहे हैं कि डाई हाइड्रोजन के सस्ता स्रोत कहाँ से मिल जाए। सबसे सस्ता स्रोत तो पानी से ही बनाना है, लेकिन सौर ऊर्जा का प्रयोग करके हम पानी से बना सकें तो वो सबसे सस्ता स्रोत इसका होगा हाइड्रोजन का। तो ठीक है, एक छोटा सा लेक्चर इसका बच गया था हाइड्रोजन का। अगले क्लास से मैं आपको इसके क्वेश्चन आंसर कराऊंगा NCERT बेस्ड, है ना। मिलते हैं अगले क्लास में। Thank you, bye.